Hi guys so welcome back to another video I hope आप सब लोग मस्त और टकाटक होंगे। सो गाइस आज है date twenty first May and guys आज फिर करेंगे, जैसे मैंने आपको बोला था, ये वीडियो आएगा अभी हमारे लास्ट जो फंड है मेरा, वो है Kotak small cap fund. तो मैंने लास्ट दो, जो दो वीडियो बनाए गाइस वो जाके आप लोग देख लो। उस पर मैंने एक्सिस Small Cap Fund का Nippon India small cap fund का किया हूँ मैंने अपडेट। सो गाइज आप लोग वो वीडियो जरूर देखना, ठीक है। तो उससे आपको लाइक you know एक आइडिया मिल जाएगा ओवरऑल अभी तक कितना रिटर्न वो दे रहा है। बाकी ये वीडियो में गाइज आज करेंगे पूरा deep analyse Kotak small cap fund में, और एंड में बताऊंगा मैं क्या सेटिस्फाइड हूँ कि नहीं हूँ ओवरऑल मेरे इन्वेस्टमेंट के डिसीजन से कोटक स्मॉल कैप में। और बाकी गाइज आज तीन अपडेट बात करेंगे। सो सबसे पहले Kotak small cap fund का मैं टोटल अभी साढ़े नौ महीने में जितना मुझे इसने रिटर्न दिया, वो मैं कब से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया है, अभी कितना टोटल दे रहा है रिटर्न, वो सब बताऊंगा। बाकी सेकंड अपडेट गाइस, आज ना मैं कुछ आपको Small Cap Funds बताऊंगा जिनमें आपने लास्ट टेन इयर्स पहले ट्वेंटी थाउजेंड का एसआईपी किया होता तो आपको ओवरऑल वन करोड़ तक का अमाउंट बनता वो। और उसके अलावा कुछ और फंड्स भी है, उसमें एक करोड़ नहीं बनता, बट उसमें भी अगर आपने ट्वेंटी थाउजेंड का किया होता तो कितना कितना बनता, मैं पूरा एक फंड का आपको एक डिटेल बताऊंगा। तो आपको लाइक you know ये एक educational purpose के लिए जैसे मैं बोलता हूँ, एक वीडियो बहुत अच्छा होगा। बाकी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपने लेवल पे और रिसर्च करना और अपनी responsibility पे इन्वेस्टमेंट करना। एंड थर्ड अपडेट गाइज, मैंने जैसे बताया था लास्ट वीडियो में आपको, मैं, मैंने अराउंड इन्वेस्टमेंट कर दिया है अभी। तो मैंने अभी टोटल तीन स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट कर चुका हूँ स्टॉक्स portfolio का मेरा। जैसे ये mutual fund portfolio मेरा, वैसा मेरा स्टॉक्स portfolio भी है। तो उसमें अभी मेरा कितना अमाउंट हो चुका है अब टोटल आफ्टर इन्वेस्टमेंट जो मैंने किया है आज, वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो पूरी वीडियो एंड तक देखना, काफी लाइक you know आज वीडियो में इंफॉर्मेटिव रहेगा। बाकी आप लोग को मैं अभी बताऊंगा गाइस, तो सबसे पहले जो है Kotak small cap fund, इसकी बात करें, इसकी बात करें ना गाइस, तो इसमें मैंने Kotak small cap fund में three lakhs ten thousand seven hundred rupees के अराउंड मैंने इन्वेस्टमेंट किया है। पहले स्टार्टिंग में मैं इसमें, इसमें और एक्सिस में बहुत करता था इन्वेस्टमेंट, फिर उसके बाद मैंने अक्टूबर से निपॉन को ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना चालू किया। और ओवरऑल अभी देखेंगे तो निपॉन मेरा ज़्यादा परफॉर्मिंग है और इसमें टोटल परसेंटेज देखेंगे साढ़े नौ महीने में तो twenty five point zero two percent है, जो कि बहुत अच्छा रिटर्न है गाइस। लाइक you know पच्चीस परसेंट कोई कम नहीं होता, और वो भी साढ़े नौ मंथ में। तो अगेन इसमें भी ये बहुत स्लो भी था बीच में, बट अगेन वापस से ये ऊपर आके वापस twenty five point zero two percent दिया है। कुछ कुछ बीच में बहुत लोगों ने मुझे ये भी कहा, मुझे जितना याद है इसी फंड के बारे में कहा था कि ये फंड निकाल दो, ये बहुत स्लो परफॉर्मिंग है। बट गाइस कैसा है ना, देखो मैं हमेशा बोलता हूँ, uh, तीन चार फंड रहेंगे portfolio में, तो कभी एक परफॉर्म करेगा तो कभी दूसरा परफॉर्म नहीं करेगा, ये एक होने वाला है लॉन्ग टर्म पे। और अभी इसमें देखूं तो मैं काफी सेटिस्फाइड हूँ गाइस, मतलब twenty five point zero two percent, मतलब मेरा मिनिमम एक्सपेक्टेशन तो फिफ्टीन परसेंट है, उतना भी आ जाएगा तो सही है, नहीं भी आएगा तो फिर तो वो अपने like you know long term पे अपना लक के ऊपर है, नहीं आया तो फिर उसमें हम कुछ नहीं कर सकते। बट अगर 15% के ऊपर दे रहा तो वेल एंड गुड है मेरे लिए, और 20% ऐसा रिटर्न दे रहा है गाइस, 25% वगैरह, तो ये तो मतलब नेक्स्ट लेवल रिटर्न है। मतलब ये इस रिटर्न का तो मतलब मैं सेटिस्फाइड नहीं, मतलब अन नेक्स्ट लेवल सेटिस्फाइड हूँ। तो अभी इसमें देखेंगे कैसे उसका एक्सआईआर दिखा रहा है 46.08% और अभी करंट वैल्यू है इसकी three lakh eighty eight thousand four hundred and twenty seven. अभी आप इसमें देखेंगे ना गाइस, तो मैंने इसमें स्टार्ट किया था अगस्त चौदह तारीख से, तो अभी आप इससे आप कैलकुलेट करोगे गाइस तो अराउंड साढ़े नौ महीने के ऊपर हो चुका है। साढ़े नौ महीना भी नहीं, बट ओवरऑल आप पकड़ लो नौ मंथ के अराउंड तो कंप्लीट कर चुका है इसने। और उस हिसाब से देखेंगे नौ मंथ के थोड़ा सा ऊपर आगे पीछे और डेट हुआ रहेगा एक्स्ट्रा। और उसमें हिसाब से देखेंगे तो लास्ट इन्वेस्टमेंट मैंने काफ़ी टाइम जैन में ही बंद कर दिया था, उसके बाद से मैंने इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं किया हूँ। अभी आप देखेंगे तो आठ जैन को मैंने लास्ट डेढ़ सौ रुपीज़ डाला था, उसके बाद से जो अमाउंट पड़ा था वही रहने दिया हूँ और अब धीरे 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 वो कंपाउंडिंग हो रहा है। आ, बीच में नीचे भी गया गाइस काफ़ी, फिर ऊपर भी आया और अभी ओवरऑल तो अच्छा परफॉर्म कर रहा है। और ओवरऑल मेरा आप ये भी देखेंगे गाइस तो portfolio तो अभी टोटल देखेंगे तो 24.03% दिया है सारे फंड ने मिला के गाइस। मेरा एवरेज, मेरा like you know total percentage return तीनों फंड का मिला के 24.03% है तो last ten and half month में, जो कि अमेजिंग है गाइस। मतलब मैं इसमें कोई कमेंट्स नहीं है मेरे पास, तो काफ़ी अच्छा आप बोल सकते हैं गाइस रिटर्न है मुझे ये। तो अब देखते हैं लॉन्ग टर्म पे ये कितना ऊपर और जाता है या नीचे जाता है, जो भी जाता है गाइस मैं आप लोग को इसीलिए बोलता हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। जो भी mutual fund में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या करने वाले हैं उनके लिए educational purpose के लिए काफी अच्छा वीडियो रहेगा डे टू डे बेस पे, लॉन्ग टर्म पे डेफिनेटली कुछ ना कुछ आपको आइडिया मिलेगा। गाइस अब बात करते हैं this small cap mutual fund turns monthly investment of twenty thousand to one crore in ten years. So guys मैं आपको बताऊं तो देखो ये सबसे पहले पे है क्वांट Small Cap Fund। इसमें आपने टेन इयर्स पहले किया होता ट्वेंटी थाउजेंड का एसआईपी, तो इसमें एक्स I R R कितना दिखा रहा है ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू फोर, जो हिसाब से वन करोड़ तक के ऊपर का अमाउंट बन जाता है गाइस, मतलब one crore eighty two thousand four hundred and one rupees के अराउंड बनता है ये amount, which is amazing guys, बहुत अमेजिंग। उसके बाद सेकंड पे कौन, Nippon India small cap fund है गाइस, इसमें मेरा इन्वेस्टमेंट है, तो इसका भी एक्स I R R बहुत अच्छा है। फिर आप थर्ड पे देखेंगे H S B C small cap fund, इसमें भी बहुत अच्छा रिटर्न है। उसके बाद है फोर्थ पे S B I small cap fund, फिर है पांचवे पे H D F C small cap fund, then उसके बाद लिस्ट देखेंगे गाइस तो एक्सेस Small Cap Fund है, इसमें मेरा इन्वेस्टमेंट है गाइस। फिर है Kotak small cap fund, इसमें भी मेरा इन्वेस्टमेंट है गाइस। तो ओवरऑल फिर उसके बाद है Franklin India smaller companies fund, फिर ICICI Prudential small cap fund, फिर डीएसपी Small Cap Fund है, फिर यूनियन Small Cap Fund है उसके बाद, एंड then आखिरी में दो देखेंगे तो सुंदरम Small Cap Fund है and Aditya Birla Sun Life Small cap fund. तो ओवरऑल ये डेटा एज ऑन 16 मई तक का है गाइस, सोर्स है A C M F, A C E M F। और ओवरऑल गाइस देखो, अब एकदम मैं जो आदित्य बिरला भी देख रहा हूँ तो इसमें 15.79% है। तो अगेन ये भी कोई खराब रिटर्न नहीं है guys, but again as compare to categories में जो ये दिखा रहे हैं ऊपर के, इनके कंपेयर में उसका रिटर्न कम है। बट क्वांट ने तो मतलब नेक्स्ट लेवल रिटर्न दिया है, निपॉन ने भी अच्छा खासा दिया है, फिर बाकी के भी बहुत अच्छे ही हैं। uh, मेरे फंड देखोगे गाइस तो देखो मैंने जो इन्वेस्टमेंट किया वो टॉप फाइव में निपॉन इंडिया स्मॉल कैप आता है मेरा, उसके बाद जो है सिक्स सेवन पे एक्सिस स्मॉल कैप आता है। इसका भी टेन ईयर्स में देखेंगे तो twenty one point two two percent Axis small cap का है और twenty one point zero seven percent Kotak small cap का है। तो और निपॉन का भी देखेंगे तो twenty five point four nine percent है। ये जो मेरे तीन फंड है अभी तक देखेंगे पास्ट डेटा के हिसाब से तो तीनों फंड जो मैंने इन्वेस्टमेंट किया तीनों के फंड के लास्ट टेन इयर्स के ट्वेंटी परसेंट के ऊपर रिटर्न दिखा रहा है एज पर डेटा इसमें। तो विच इज uh, मुझे मिल गया गाइस तो बहुत अच्छा है, अगर मुझे भी ऐसा रिटर्न मिल गया तो। बाकी देखते टाइम बताएगा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, जो भी रहेगा मैं आपको डेली अपडेट तो देता ही हूँ। बाकी आप लोग कमेंट्स में बताओ गाइस आपके कौन से कौन से फंड्स है इसमें से स्मॉल कैप। तो गाइस फिर चैनल का भी थोड़ा अब रिव्यू कर लेते हैं। Three thousand two hundred and eighty two subscriber हो गए गाइस। तो गाइस जो लोग ने वीडियो यहाँ तक देखा और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लो गाइज। आप लोग को चैनल से लॉन्ग टर्म पे डेफिनेटली कुछ ना कुछ हेल्प मिलेगा। मैं ऐसे ही डेली बेस पे अपडेट देता हूँ mutual fund portfolio related, stocks portfolio related. तो एक एजुकेशन पर्पस के लिए लॉन्ग टर्म पे आपको चैनल से कुछ ना कुछ आइडिया मिलेगा डेफिनेटली। टारगेट है वन करोड़ अमाउंट टच करने का, तो अब देखते हैं कब होता है। तब तक मैं इन्वेस्टमेंट जितना होगा मुझसे मैं करते रहूँगा। और बाकी गाइज जो लोग ऑलरेडी सब्सक्राइब है आप लोग चैनल को इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप सब जगह शेयर करो गाइज। इतना गाइज मैं आप सब लोग से ना एक्सपेक्ट करता हूँ। चलो गाइज अब बात करते हैं मेरे स्टॉक्स portfolio का। इसमें मैंने इन्वेस्टमेंट आज किया हूँ, अभी दिखाता हूँ मैं आपको कितना अमाउंट मैंने इसमें इन्वेस्टमेंट कर चुका हूँ। तो अभी आप देखेंगे तो guys thirty thousand six hundred and ninety rupees में अमाउंट इन्वेस्ट कर चुका हूँ। और अभी भी आप देखेंगे तो ज़ीरो पॉइंट टू थ्री नेगेटिव में है परसेंटेज, जो कि ऊपर नीचे हो रहा है अभी। और आप देखेंगे ना गाइस तो लास्ट मंथ ट्वेल्थ अप्रैल से किया हूँ, थोड़ा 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 अमाउंट बढ़ा रहा हूँ। अभी मैंने टोटल गाइस तीन स्टॉक्स में डाल चुका हूँ। लास्ट मंथ में एक स्टॉक्स था, फिर थोड़े टाइम पहले मैंने एक और स्टॉक्स ऐड किया और अभी मैंने एक और स्टॉक्स ऐड किया हूँ। तो टोटल मैंने गाइस तीन स्टॉक्स यूज किए हैं अभी ये इन्वेस्टमेंट में। थर्टी थाउजेंड सिक्स नाइनटी जो मैंने डाला है इसमें मैंने तीन स्टॉक को चूज किया है। बाकी इसमें और स्टॉक्स बढ़ाऊंगा अगर मैं इनकेस फ्यूचर में, तो जो भी रहेगा गाइस, जैसे मैं आपको अपडेट mutual fund portfolio का देता हूं इसका भी आपको मैं देते रहूंगा। इनका कमेंट है मेरा एट मंथ में सिर्फ टेन परसेंट रिटर्न बना, quant small cap, H D F C small cap. ये ये दो फंड मैंने, ये दो फंड्स मैं लास्ट टू मंथ में एंटर करा। मैं अभी अभी इन दो फंड्स में थ्री अभी इन दो फंड्स में सिर्फ तीन परसेंट रिटर्न आया। भाई ये बहुत अभी आपको जस्ट अभी अभी स्टार्ट हुआ है ब्रदर, तो आप ज़्यादा अभी फिलहाल सिर्फ आप, अगर आप एस I P कर रहे हो तो आप अपने एस I P पे फोकस रखो। पहले अपना गोल बना लो कितना अमाउंट आपको चाहिए, उस हिसाब से एस I P अपना अमाउंट बनाओ, या लमसम कर रहे हो तो लमसम उस हिसाब से स्ट्रैटेजी बनाओ। और वो टाइम तक ना ब्रदर थोड़ा होल्ड करो अमाउंट को, पेशेंस रखो, क्योंकि देखो mutual fund में भी इनिशियल तो टाइम पे ज़रूरी नहीं कि आपको प्रॉफिट ही आए। भी मुझे आया है तो मेरे लिए वेल एंड गुड है, बट ऐसा ज़रूरी नहीं कि इनिशियल ईयर्स में आपको रिटर्न ही आएगा। कभी डाउन रहेगा कभी अप रहेगा, ये वोलेटिलिटी है मार्केट है ब्रदर, तो इसमें आप परसेंटेज पकड़ के एकदम फिक्स मत चलो कि इतना ही आएगा। बट देखो लॉन्ग टर्म पे होल्ड करो, एज पर पास्ट डेटा पैसा तो बनाया ही है, थोड़ा ऊपर नीचे बनाया है mutual fund में, कभी किसी में ज़्यादा रिटर्न किसी में कम। बट वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। एंड गाइज ऐसे ही चैनल को सपोर्ट दिखाओ गाइज, ज़्यादा दिखाओ गाइज, मुझे कोई फ़र्क नहीं, लेकिन कम मत दिखाओ गाइज कभी भी। बाकी गाइज ये साल का भूलना नहीं गाइज, ये साल का टारगेट है गाइज टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर का दिसंबर एंडिंग से पहले करा दो गाइज। बाकी इतना सपोर्ट मैं आप सब लोग से एक्सपेक्ट करता हूँ। तो मुझे ये like you know guys ten thousand subscriber reach करने में आप लोग का सपोर्ट चाहिए। बाकी आप लोग गाइज जैसे मैं कहता हूँ, आप लोग अपना ख्याल रखो, ध्यान रखो, बाय एंड टेक केयर।